ये है मेरा गाठियावाद का पेसेंट तो वो फोन के दुआरा भी बता रही है कि दवा खाने से दर्द तो ठीक है पैर में सूजन आ गया था तो सूजन भी अभी ठीक है और इस दवा के खाने से थोड़ा सा पेट में हलका सा जलन सा महसूस होता है पेसेंट का कहना है पर मैं पहले से आराम ये गाठियावाद का था गाठियावाद ये जो वाद जो होते हैं 84 प्रकार के होते हैं 84 प्रकार के वाद में आमवाद जो पूरे सरेर में होता है रसवाद वो पूरे नसों के द्वारा होता है जिसको नसवाद भी कहते हैं और अस्थीवाद हड्डियों से दर्द होता है फिर आपका हिडवाद मनें सिर्दर्द वाला वाद और होता है लकवे का वाद ये सभी प्रकार के दर्द है वाद में है तो ये 84 प्रकार के होता है लेकिन ये 84 प्रकार की दर्द में, जो वात होता है, उसमें से मेने की गाठिया वात होता है, इस गाठिया वात का लक्षन है, पूरे हमारे गाठ है, उंगली के गाठ है, ये हाथों के गांट है, पैर के गांट है, सब में सूजन सा हो जाता है, दर्द बहुत जादा होता है, कई कई पेसेंटों का, यहां जो हमारा जाइंट है ना, इसमें कटोरियां होते हैं, यहां पर जो ग्लीसरीन होता है, प्राकृतिक रोप से हमारा सरीर में, वो सूख जात सुख जाने के बाद कभी-कभी कट-कट के आवाज भी करता है इस गाठ में तो इसका जो इलाज है हमारा प्राकिर्तिक जड़ी-बुटी पारंपरिक तवर से हम इलाज करते हैं इससे ठीक हो जाता है यह है गाठियावाथ यह पूत्रजीवक है यह बहुत दिव्यावस्दी है पूत्रजीवक किसी लिए नाम पड़ा इसको संदान दाता भी कहते हैं यह उसका फ़ल है इसी फल का चिरोंजी निकाल करके इसके चिरोंजी और सेवलिंगी के बीच दोनों पीस करके हम निसंतान को देते हैं जिसका निसंदे संतान हो जाता है यह ना चाहिए निसंतान लोगों के लिए यह उस भी है अलो दोस्ता मैं नमें प्रमोद और आप देख रहे हैं बस्तरवाले और लगवग एक साल पहले हमने इस चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था भरगवाओं का एक सब्ताईग बजार बहुतारकेमेंट साइं तो उसमेंसे एक कामेंट सा मतरा से पूछए की फरस घुजां में यहाट से ուबसाद इनसे मिलना है इलाज करवाना है तो बिलकुल आ सकते हैं यह दस से पाज बज़े तक यह आफिस में होते हैं और यह जो फॉर्ट डिपार्टमेंट का सदाले है वहाँ पर यह कारे रत है बात करते हैं काफी कुछ आप लोग भी सिखेंगे और हम भी सिखेंगे यह देखिए इनका मेडिकल गार्डन है छोटा सा और मैं देखाता है कारेले हैं द्रामप्रसाद मिसाद मेरा निवास जुगानी कलार में है और यह जो वनवस धले है दो हजार तीन में इस्थापित हुआ इसके पहले हम अपने घर में इलाज करते थे क्योंकि हम परंपरागत चिकित्सा परंपरागत जड़ी बुटियों से हम इलाज करते हैं ये इलाज हमारा दादा परदादा हमारे कई पिढ़ियों से परिवार के लोग करते आ रहे हैं गाठियावाद, शूगर, शीकल सेल और जिनका किड्नी फेल हो गया है, किड्नी प्लांट कराना होता है, उसमें बहुत सारा खर्चा आता है ऐसे पेसेंट भी हमारे यहां आते हैं, जो जिनका डायलिसिच चलता है 15 दिन, एक हफ्ता में डेली डायलिसिच से परिशान रहते हैं ऐसे पेसेंट हमारे यहां आते हैं, और हमारे यहां के इलाज से पूरे-पूरे लाब ले रहे हैं और अभी तक के मेरे यहां किडिनी फेलवर के पेशेंट दो हजार तीन से लेकर के अभी तक के करीब डेड़ सो पेशेंट ठीक हो चुके हैं और शीकल सेल का पेशेंट तो अनगिनन्त है कहा नहीं सकता और शुगर के पेशेंट तो डेली हमारे पास हफता में 10 या 15 पेशेंट हमारा सुगर का ही रहते हैं शुगर के लिए हमारे यहां का उस्थी 6 महिना अनुवरत लगातार लेना पड़ता है और शीकल सेल के लिए भी 6 महिना लेना पड़ता है और अलसर के लिए 3-6 महिना उसके लिए भी लेना पड़ता है गाठियावाद के लिए 6-9 महिना दवा लेना पड़ता है हमारे हिहां समस्त आयर्वेधिक, परमपरिक, जड़िबुटी के अवस्दी निर्माण करके ही उससे ही इलाज किया जाता है इससे सारे पेसिंट ठीक होते जा रहे हैं. पेसिंट आते हैं. ये पूरे शमँष्ट चाहे प्राइवेट हस्पिटल हो या सास्की हस्पिटल हो. सारे हस्पिटल में ए्लाज कराने के बाद जो ठक जाते हैं. बड़े- Autum Amazing. के पेसेंट जैसे गाठियावाथ है, सिकलिंग है, सूगर है, आपका अलसर है, किंसर है, इस तरह से पीलिया है, खुन की कमी है, ऐसे जितने भी बड़े पेसेंट हैं, ये सभी तरह ठक जाने के बाद हमारे पास आते हैं, और आने के बाद हमने उनका ही पूरा रिपूर्ट हुए इलाज करते हैं, और ये जड़ी बुटी का इलाज जो है, हमारे इलाज सुरू होने के पहले मात्र गाओं में और बैदों के घर तक के सिमित था, जिसको हमारे फारिष्ट भी भागने, हमको उठा करके सीधा प्रसासन के साथ जोड़ दिया, और हमारे लिए विसेश राजसरकार ने वनवध्धी पादव बोड का गठन किया है, और उस पादव बोड की गठन, अंतर गत्थ हम लोग सारे बैद, जिस तरह से हमारे कुंडा गाओं जीले में 4500 बैद पंजीकृत हैं, कांकिर जीले में 200 बैद पंजीकृत हैं, दमतरी जीलों में 3500 बैद जाते हैं। हमारा कई पिढ़ी दर पिढ़ी से यह चला आ रहा है और हम लोगों का डिगरी केवल हमें वनसपति और जंगल से ही मिलता है। बस्तर छेतर में रहते हैं तो यहां पर कितने टाइब के वनस्तर अंचल बहुत ही वनस्तर जड़ी बुटियों के ख़दान है यहां पर कुछ दिन पहले हमारे यहां और भी परचूर मात्रा में जैसे रासना है और मालकांगनी है बहुत बहुमोल्य या उसदिया है हमारा सतावर है यह सारे यहां मिलते थे लेकिन कुछ बहरी ब्यापारियों के द्वारा दोहन करने के कारण हमारा रसना तो यह बिलकुल यहां लुपत हो गया है सतावर यह भी लुपत प्रहाए है और मालकांगनी यह भी लुपत प्रहाए है और यहां पर विसेश करके सफेद मुसली और बाइवडिंग इस तरह के आउस्दियां परचूर मात्र में मिलता है जंगल के जाड में से जैसे कूटज है साल के गोंद है यहाँ पर कुल्लू के गोंद है और अरजुन जाड है इनका बहुत सारे दवाईयां बनते हैं और साथ साथे तो मैंने कुछ जो यहाँ पर बहुप योगी हम उप योग कर्राया यहां उसी का बताया और यहां बस्तर की समश्थ जितने भी पेड पौळे हैं जड़ी बूटी हैं यहां का घास पुसाई सब ही और कामाते हैं और सब ही हमने और्षदी बनाते हैं आब इसमें हम कम से कम यहां पर बहु किमती बेस किमती आउस्दियां 225 तक बाहरी दोहन के करण ये सब अभी खतम हो गए हैं और विशेश करके हमारे अभी जितने भी वनस्पती है ये सारे वनस्पती का अभी हम लुगों का निवेदन है फारेश्ट से सरकार से भी इनका सरक्षण करने के बहुत आउसकता है बिलुप्त होते हुए वनस्धियों को फ एक प्रकार के करसी करन में भी इसको इस्थान देने का बहुत जरूरी हो गया है जो वनस्पती है इसके बारे में आप लोगों को बहुत सारी जानकारी है तो इस तरह के जो कारे साला है जो बच्चे या जो भी सिखना चाते इस प्रद्धती को तो उसके लिए आप लोग क पूछे कि मुझे सीखना है जानना है तो आप उस उस बारे में क्या सोचते हैं थोड़ा था बताईंगे इस विशे में हमारे विभाग के दोरा है करह साल्ड 그래서 रखाजाता है और इस अस्चेला में समस्त वैधों को आवसान इस से घ्ञान बाते हैं सिखते हैं, और हमारा प्रयास है कि इसे कि फारेष्ट विभाग या हमारा राज्य सासन के द्वारा भी समय समय पर यह कार्यसाला, परशिक्षण के लिए रखें और रख करके हमें मार्ग दरसन देते रहें, यह सुझाओ, हम प्रसासन को भी भेजा ह और विभाग को भी देते रहते हैं अभी पिछले तीन महिना पहले हमारे यहां काके रिविरित के स्रियप साहब से चर्चा हुई है और स्रियप साहब ने दो दिवसी कारे साला हमारा केस काल डिविजन के अंतरगत एक जिसको कहते हैं टाठा मारी टाठा मारी एक दार्शनिक किस्थल है वहाँ पर दो दिविशे कारेशाला रखने का उन्होंने गोशना किया है और जहां तक के यह अप्रेल में यह कारेशाला हो जाना है पूरे संभाग के बाइदों को वहां बुलाया जाएगा तो पूछिए आप कब से दवा ले रहे हैं आपको जो सर से कितने निनों से ले रहे हैं कितने महने से ले रहे हैं और दवा खाने एक बाद कैसा लगा किस तरह का अराम आया नहीं आया और इससे पहले आपने कौन-कौन से इलाज करवाया जैसे हमारे यहां फरस गाव में बहुत से एक सास्की अस्पिताल भी है वहाँ पर गया होंगे इलाज से भी यहां आने से पहले तो वहां का अनुबह कैसा रहा और यहां आने के बाद सर्दे जैसे इलाज करवाया तो उसके बाद क्या फरक मैसूस हुआ थोड़ता बताएंगे मेरे 12 साल से है सपेग क्वाने मैं हास्पिटल में गई कहां-कहां तो बहुत सारा दवाई ली फिर भी ठीक नहीं लगा तो नामलच्छा यानाग है नारनपूर से आई हूँ हास्पिटल पहले गई कहुत दिन से, तीन चार जगा हास्पिटल में में दिखाई, दवाई लीप फिर भी ठीक नहीं हो रहा था, यहां का अब ले रही हूँ एक महना हुआ है, तो हलका सथ ठीक हुआ है फिर नहीं हुआ है उतना जादा, और दवाई खाऊंगी तो कैसे देगा भी तो नहीं हुआ है, यह 12 साल के बाद इन्होंने हमारे पास पूरे अस्पताल भून के आई, तो आने के बाद हमारे यहां के दवाई से इनके कहने के अनुसार, लगभग 30-40 प्रतिसत इनको आराम मिला, आराम मिलने के बाद अभी कुछ दिन से वो दुबारा फि होता है, तीन महना से छे महने का, तो हमने इनको तीन महना बताया था, पर अब लग रहा है, आज इनके नाड़ी से पता चलता है, कि इनको लंबा लेना पड़ेगा, छे महा तक के दवा लेना पड़ेगा, और यह बिमारी जड़ से इसको खतम होना पड़ेगा, हमारे पास जो भी पेसेंट आता है इस तरह से बड़ा पेसेंट है जैसे स्वेट प्रदर बहुत बड़ा बिमारी है गाठियावाद बिमारी है सिकलिंग सुगर यह बहुत बड़े बिमारी यहां है यह पेसेंट हमारे पास डारेक्ट नहीं आते यह पूरे अस्पताल में इलाज कराने के बाद जो वहाँ ठक जाते हैं उसके बाद ही वो यहां आते हैं तो हमने पेसेंट से पूरा उनके साज की पैथालाजी रिपोर्ट पूरा देखते हैं और उसके आधार पर हमने यहां इलाज देते हैं जैसे इनका हमने पिछले महना में रिपोर्ट पूछा रिपोर्ट दि यह कोई डारेक्ट पेसेंट नहीं है, हमारा पूरे एस्पताल से घूमने के बाद कोई साल भर, कोई दो साल, कोई पांस साल, कोई दस साल, जैसे बता रहे हैं, यह बारा साल इसे दवाईयां है वो नस्पतियां है वो हमारे दुआरा ही संग्रान करके उसको निर्मान करने का होता है और कई ऐसे वो नस्पतियां है जैसे हमारे पेसिंट आते हैं जिनको रोज हमें तुरंत बना करके देने का होता है ऐसे वो नस्पति के बारे में हमारे पेसिंटों को हम बता देते हैं वो धारण की तवर पर हम बोलें पत्री के लिए हम यहाँ पर विशेश करके ये एक आउजधी का उपियोग जादा करते हैं जिसको कहते हैं लाजवन्ति छुई मईं जिसका जड़ को सव ग्राम खोद करक करके उसको धो करके कूट करके उसका काढ़ा बनाए काढ़ा बना करके तीन दिन तक कि उसका सेवन करें तो पत्री जड़ से ही खतम हो जाता है चाहे सरीर में पितासाय में रहे किड्नी में रहे उरिन ब्लाडर में रहे कहीं भी रहे इसको पूरा उसने गला करके या ऐसे ह यूरिन के द्वारा निकाल करके खतम कर देता है इसी तरह से कई और अनस्पती है जिस तरह से अड़ककुल नाम से एक वनस्पती होता है जो घास की तरह होता है वो अपरस बिमारी चर्मरूग में बहुत अच्छा फाइदा होता है उसको भी रोज लगाने का जरूरत है तो हम पेसेंट को रोज यहां नहीं बुला सकते तो हम उसको पहचान बता देते हैं पेसेंट अपने द्वारा उसका उन्होंने परियोग करते हैं परियोग करके आ करके बताते हैं बैज जी आपके बताया हुआ दवा तीन दिन में हमारा अपरस जैसे बिमारी ठीक हो गया इस लगभासा में कुटेज कहते हैं, इसका चाल का काड़ा या पाउडर बना करके खाने के लिए बताते हैं, जिस से तीन चार खुराक के बाद ये दस्त डाइरिया कंट्रोल हो जाता है, और पेचिज जैसे एक बहुत बड़ा बीमारी है, जिस पेचिज की बीमारी से गवर्मे के मातरे में खाने के लिए बताते हैं, इसको पांच-छे खुराक खा लेता है, तो ये आउड़ा से पतला दस्त में ये जो साल का गोंद है, जिसको हम धूप के नाम से भी जानते हैं, जिसको राल भी कहते हैं, ये इसका पाउडर एक चमस हम बना करके खाते हैं, तो पतला दस्त जो है, डाहरिया है, तुरंत कंट्रोल हो जाता है, अब साथ साथ इस राल को हम सवेत प्रदर के जो पेसेंट हैं, इनको भी हम उनके दवाईयों मिला करके देते हैं, सवेत प्रदर को कंट्रोल करने के लिए ये राल बहुत सुन्दर आउद्धी है, साथ साथ अभी मैंने जिक्र कर रहा था किड़नी फेल के लिए जिसके लिए पाँच लाग छे लाग या दस लाग तक के खर्टा हो जाता है इनके लिए हमारे बस्तर में बिसेस करके हमारे जंगल में यहां मिलता है स्योगनाक नाम के एक वनस्पती बहुत बड़ा जाड होता है जिसको सही करना शुरू कर देता है और जिसका किड़नी प्लांट करने का जरूरत रहता है उसको भी रोक देता है और किड़नी प्लांट करने की जरूरत नहीं होता है अभी कम से कम मेरे पास साल भर में आठ से दस पेसेंट है जो रायपूर जाकर डायलेसिस करा रहे थे और उनका 9000 खर्चा हुआ, किसी को 12000 खर्चा हुआ, किसी को 3000 खर्चा हुआ और ये kidney plant कराने वाले patient ठीक हो गया है इस तरह से हमारे बस्तर के बहुत सारे बहुमुल्य वनस्पति हैं सतावर, सतावर यहां सदा बाहर मिलता है और ये सतावर के चूंड हमने, जिस माता के बच्चे सिसू रूप में है और उसका जो दूद नहीं आ रहा है, दूद सूख जाता है तो इसके लिए हमने सतावर के चूंड खिलाते हैं इससे मा को बराबर दूद अना सुरू हो जाता है इसी तरह से यहाँ पर मलेरिया या वायरल फिवर बहुत ज़्यादा फैलता है इसके लिए हम यहाँ पापीता के पत्ता, पारिजात के पत्ता, गिलोई के पत्ता इनके द्वारा दवाई निर्मान करते हैं जिसमें हम खल्दी भी मिश्राण कर देते हैं इससे टाइफाइट से लेकर मलेरिया तक के फिवर ठीक हो जाते हैं अब इसे इसकर यहां काल में चिरायता नाम के एक उनस्पती मिलता है यह तो बुखार के बहुत अच्छा जिसको क जानने और प्रियोग करने के उपर ही है और नहीं जानने पर यह कुछ नहीं है जानने पर सभी दवा है दिल्ली से इंदोर से बिलासपूर से जमलपूर से माने इंडिया के सभी कोने से हमारे यहां पेसेंट आते हैं और कभी-कभी तो वह ज्यादा तो नहीं दो-चार पे पेसेंट भी ठीक हो गये हैं एक बार तो मेरे यहां किड़नी का पेसेंट है अमेरिका से आया हुआ था यहां से तीन महिना दवा लेके गया और वो बोलता है तीन महिना में पूर्णता ठीक हो गया यह बैद सासकी डिग्री डारी नहीं होते या किसी प्रमाडी करन वाले नहीं होते हैं यह हमारे गाओं में सुदूर जंगल अंचल में बसते हैं और यह अपने पारम परीक पिढ़ी दर पिढ़ी से जो हमारे पूर्णता के द्वारा परियोग करते हैं ऐसे आउस्धियों का जानकारी लेकर के उसी को यह आगे बढ़ाते हैं और यह इसलिए हम पारम पर इसी किस्सा कहते हैं कि पिढ़ी दर पिढ़ी से चला आया है और इसमें हमारा जो पेसेंट ठीक हो जाता है वही हमारा प्रमाड है और सारे वनस्पतियों के दुआरा हम इलाज करने सीखते हैं इलाज का अनुभव करते हैं जिस भी वो नस्पति को नया पकड़ते हैं हम तो उसका हम पहले दवाई बना करके लोगों के उपर पहले परिक्षण करते हैं उसके बाद ही इसको हम चिकिस्सा में उतारते हैं इस तरह से हमारा परम परिक्षिकिस्सा अनुवरत चलता है और चल रहा है जन साजारण में भी इसका प्रचार पसार करते हैं तभी कभी हमारा महा सम्मिलन होता है या आम जनता के सम्मिलन होता है वहां जाकर के हमने परियावरन के रक्षा के लिए और जड़ी बुटी के बचाने के लिए जंगल को आग से जलाने से बचाने के लिए लोग हम अपने गाओं में अपने घरों में अपने कबजे के जमीन में यदि खाली जगा है वहाँ पर कुछ जड़ी बुटियां कम से कम प्रतेग घर में 10-20 पौधे लगाएं और हमारे परेवरन के रक्षार्ट जैसे आमले का पेड़ है सिसम के पेड़ है अरजुन के पेड़ है या जितने भी हमारे काश्टी पेड़ पौधे हैं या वनस्पती आउस्दियक पेड़ पौधे हैं इस सब को सब लगाएं लगा करके इसको जिस तरह से अपने परिवार में अपने परिवार का हमने सरक्षड करते हैं उसी तरह से ज लंगल के जड़ी बुटियों को बचाने का ज़्यादा हम प्रयास करें यही हम प्रयास रत रहते हैं और इसी तरह से हम लोगों को वनस्पति के बारे में जागरूप करते हैं अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कुछ आप लोगों को अगर कुछ जानकारी चाहिए होगा तो कमेंट में जरूर कीजिएगा हम कोशिस करेंगे उसका अंसर करने के लिए अब तक लिए देखते रह